केंद्र सरकार के इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने नया फ़ैक्ट चेक निकाय बनाने की घोषणा की है। सरकार जहां इसे फ़ेक न्यूज़ रोकने की दिशा में अहम कदम बता रही है, वहीं विपक्ष इसे सेंसरशिप के रूप में देख रहा है। केंद्रीय I T मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने छह अप्रैल को बताया है कि सरकार का फ़ैक्ट चेक निकाय गूगल, फ़ेसबुक और ट्विटर जैसी इंटरनेट कंपनियों को फर्जी खबरों के बारे में जानकारी देगा। केंद्र सरकार ने I T rules दो हज़ार इक्कीस में संशोधनों को भी मंजूरी दे दी है। इन नए सूचना प्रौद्योगिकी नियमों को लेकर विवाद होता रहा है। अब प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो या केंद्र सरकार द्वारा गठित फ़ैक्ट चेक निकाय के पास किसी जानकारी को फर्जी घोषित करने का अधिकार होगा। नए नियमों के तहत भारत में इंटरमीडियरी कंपनियों का दर्जा रखने वाली फेसबुक, ट्विटर या गूगल जैसी इंटरनेट कंपनियों को किसी कंटेंट को फेक घोषित किए जाने के बाद हटाना अनिवार्य होगा। अगर इंटरनेट कंपनियां ऐसा नहीं करती हैं तो उन पर कानूनी कार्रवाई की जा सकेगी। अब तक I T act की धारा उनासी के तहत सोशल मीडिया कंपनियों को इस तरह के कंटेंट पर कानूनी कार्रवाई को लेकर सुरक्षा हासिल थी। केंद्र सरकार का तर्क है कि ये कदम फेक न्यूज से निपटने के लिए उठाया जा रहा है। हालांकि विपक्ष इसे अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर चोट बता रहा है। भारत में प्रेस स्वतंत्रता के लिए काम करने वाले संगठन एडिटर गिल्ड्स ऑफ india ने भी केंद्र सरकार के इस कदम की आलोचना की है। एडिटर गिल्ड्स का कहना है कि इस तरह से केंद्र सरकार ने अपने काम के बारे में क्या सही है और क्या फर्जी है, ये तय करने का अपने आप को ही पूर्ण अधिकार दे दिया है। सरकार का कहना है कि इन बदलावों का मकसद इंटरनेट से फेक न्यूज कम करना है। सरकार ने सेंसरशिप को लेकर चिंताओं को भी खारिज किया है। केंद्रीय राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कहा, सरकार ने इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के जरिए एक निकाय को अधिसूचित करने का निर्णय लिया है और यह संस्थान एक फैक्ट चेकर की तरह काम करेगा और सिर्फ उन जानकारियों का फैक्ट चेक किया जाएगा जो सरकार से संबंधित होंगी। वहीं विश्लेषक सरकार की मंशा पर सवाल उठा रहे हैं। वरिष्ठ पत्रकार जयशंकर गुप्त कहते हैं, ये तथ्य है कि इंटरनेट और सोशल मीडिया पर खबर प्रकाशित करने वाली वेबसाइटों का न कहीं पंजीयन होता है और न ही कोई जिम्मेदारी। ऐसे में इनकी जिम्मेदारी तय होने की जरूरत तो महसूस की जा रही है, लेकिन ये काम सरकार का कोई निकाय नहीं कर सकता, क्योंकि सरकार अपने आप में एक पक्ष होती है। जयशंकर गुप्त कहते हैं, इससे पहले P I B fact check कर रही है, अब नया निकाय बनाया जा रहा है, यानी जो सरकार के विरुद्ध बात होगी उसे एंटी नेशनल या फेक घोषित कर दिया जाएगा। ये सीधा सीधा अभिव्यक्ति की आज़ादी का उल्लंघन होगा। जब इन बदलावों को प्रस्तावित किया गया था तब डिजिटल प्रकाशकों के संगठन डिजीपब ने भी इसे लेकर चिंताएं जाहिर की थीं और कहा था कि इसे स्वतंत्र प्रेस की आवाज़ को दबाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। विपक्षी राजनीतिक दलों ने कहा है कि सरकार का ये कदम प्रेस पर सेंसरशिप लगाने जैसा है।
कांग्रेस के मीडिया प्रभारी जयराम रमेश ने कहा, भारत में फेक न्यूज के सबसे बड़े उत्पादक और मौजूदा सत्ताधारी पार्टी और उसकी राजनीतिक विचारधारा से जुड़े लोग हैं। वहीं पूर्व सूचना प्रसारण मंत्री मनीष तिवारी ने कहा है कि सरकार का यह फैसला उसकी असुरक्षा की भावना को प्रदर्शित करता है। संसद में तृणमूल कांग्रेस के नेता डेरेक ओब्रायन ने सरकार के इस कदम की आलोचना करते हुए कहा, मोदी शाह की बीजेपी जो खुद फेक न्यूज बनाने की मास्टर है, अब फेक न्यूज को नियमित करना चाहती है। सीपीआईएम की तरफ से जारी एक बयान में कहा गया है कि नए IT नियमों को तुरंत वापस लिया जाना चाहिए।